मिंग ने सपोर्ट किया उनको नॉक ओड कर दिया इसके साथ साथ ही ELG के सारे प्लेयर्स बैक ऑन ट्रैक आगे XQF के प्लेयर्स स्केटर्ड है यहां XQF के लिए बहुत दिक्कतों का पैरा वह एक नेट अटेंप्ट कर रहा है इस टीम के बारे में जितना सुना इतना देखा इतना समझा है कि इस टीम के बारे में कभी गलतिया नहीं हमेशा तारी सुनी है बट आज किसमत नीची शनी भारी था कुछ तो था कि आज यहां पर फफॉन नहीं कर भाए आयोब कि कल एक नहीं सवेदे के साथ एक नया जोश हमें आरर क्यू की तरह से देखने ही मिलेगा कॉज इनके भी काफी फैंस है जिनका बहुत दिलाश टूट रहा है बट अभी अगल की नजर फेरे तो जो टीम नंबर 12 है उन्होंने अपने आपको इक्वली डिस्रिब्यूट कर लिया है रॉनक ने अपने आपको रिवर क्रॉस पुचाया और वहीं पर जो टीम ओवेस मॉटल और वाइपर है वो अभी भी इस तरह है तो यह काफी अच्छा ओप्चन हो सकता है क्योंकि जहाँ पर रॉनक है वहाँ पर बस टीम्स है 16,2 और 5 क्योंकि आप यह बात समझे अल्टीमेटी कंटेनर्स में जितने भी टीम भसड मचा रहे हैं उसमें से एक या दो टीम ही बचके निकल पाएगा पर सोल जहां अभी होल्ट कर रही है आई थिंग यह गेम उनके लिए वह हो सकता है जो इस पुरे टॉर्णमेंट के पुरे टॉर्णमेंट का जो भी पॉइंस टेबल है उसको बदल दिया जाएगा परपल मूट पसी भी है तीम नमबर 16 पसी भी है ARG ELG सब पसे वे हैं एक्सेटी वेफ शायद नॉक आउट हो चुकी है एक बंदा भचा उनका अररक्यू नॉक टैन यहां पे बहुत ही अच्छा खबर आते वे कि जो नेक्स जोन है वो भी टीम सोल के बहुत ही करीब है करीब की दूसरे के यहां वाइक के लिए निकलने आप बहुत दिक्कत हो सकता है टैस्टीम भी मुझे ट्रबल में दिखते हुए BR के भी ट्रवल में पर Soul यहां मुझे काफी सेफ दिखते हुए अब देखना होगा Soul के टीम ने रिच शिफ्ट किया उनको अपने बैक सेट का ध्यान रखना होगा जहां पर पिछे तीन टीम से BR के एक पफल मुडो टेस्ट जो अगर वहाँ से कवर फायर दे तो इनको बहुत केरफूल लेना पड़ेगा कि कहीं इन पर आके उल्टाना पड़ जाओ क्योंकि इनों एक सेट से पुड़े एक्सपोज रहेंगी एक तरफ से तो प्यॉर्ली सेफ रहेंगे पर एक से पुड़े एक्सपोज वहाँ टिंग नमबर 16 और उसके विच्व फाइट होते विए परपल मूट का सीजी ने कवरीनों को नॉक किया सोल लॉन अक वाटेस हीर्स को नॉक करते विए ELG केमिंग मार्कों को नॉक करते विए चारो तरफ एक्शन ये एक्शन है मिटेक ने PLM नवीन को नॉक किया जिसके साबसे मेरी साबसे BR के एलिमिनेट हुए और परपल मूट भी शादे एलिमिनेट हो चुकी है TQ का मिस्टिक बहुत ही बैटरिंग गेपले के साथ ELG के बैजाई को नॉक किया BTR भी मुझे गेम में वापस आते दिख रही है बिल्कु सही का आपने और ये सारा एक्शन कंटेनर में हो रहा और हमारी जो दूसरी टीम है सोल वो फुल पावर एंजॉय करी है और वहाँ पर टेस्के फायर बॉई की मुश्किल में होंगे अब वो दीरे दीरे इस चीज़ को हंट कर सकते है को पानी के अंदर वो शूट लिग कर सकते है अब रौनक अंदर से देख के बता पाएंगे कि कहां पर और तुम कापे शूट कर सकते हो और शाय तुम एख इन मिल पाए कॉस जो PLM के जासपर है वो एक गोली दूर है बस उनकी मौत यहाँ पर कन्फर्म हो जाएगी बट इस चीज से एक कन्फर्म हो जाएगा कि इस गेम के अंदर यहाँ पर सोल की रैंकिंग में काफी फरक पड़ेगा और गेम का जो मोमेंटम है बहुत ही शानदार चल रहा है और अब धीरे धीरे किल्स नहाँ पर सोल की तरह भी बढ़ेंगी क्योंकि उनको सांस लेंज जब उपर आना पड़ेगा जैसी वह उपर आएंगे उनको पता चल जाएगे कि किस सिचुएशन में कहां पर है बढ़ेंगे आप ए पर पॉपल मूड एलिमिनेट हो चुकी है काफी अनफॉचुनेट था और आप यह देखेंगे ओवेस को यहाँ पर जास्पर की किल्म मिली है रॉनक ने आप ए टेस टेस्टीम बहुत ही डिफिकल्स सिचुएशन से बाउंस बहुत है के सड़नली रॉनक मुझे जोन के बाहर दिख रहे है पानी में इतना बड़ा डैमेज लेगा सिक्स जोन चल लिए गेम में तो रॉनक अगर पानी के अंदर नौक हो जा तो फिनिश हो जाएगा I think वो वि क्यों Marko ने ELG के लीडर को इंसेंटी नौक आउट केर गेम से बाहर कर दिया यह जो में फाइट हो रही है सारी अट्रैक्शन कंटीनर पर चल रही है और लोगों को यह नहीं पता कि असली जो जीत है वो यहां पर चुपी विया और यह एक golden मौका है यह बहुत बड़ा मौ टीम सोल यहां पर अभी मैं मार्क करना चाहूंगा एक लौती टीम है ARG के साथ सारी जो फोर मैं के साथ करने है बागी टीम इसमें एक बंदे दो बंदे ऐसे बचे हैं तो यहां इनके बहुत बहुत इड़ा इनके लिए फेवर में नहीं रहा क्योंकि वाइट के अपने ट इसको क्रोस कर अगे बढ़ेंगे ARG के पेरो के माइगा यहां यहां ने फिए फाइवर को पिक आफ के रिया थोड़ी सी गलती होगी थे वाइपन इनको इंसेंटी गेम से बाद निकाला क्या यहां पर के के एस कुछ कर पाएंगे वहां पर स्पॉर्ट तो चुकिए यहां पर सोल क्ले काफी इंपॉर्टन गेम हो सकते हैं के कैसे जब तक कुछ करते मॉटर को नौक आट किया बट वाइपन उनकी गेम के अंदर एंडिंग कर दी है तीन टीम दस प्रेयर थग इमोशन आउट ओफ कंट्रोल हो रहे हैं चलो लास सर्कल की बात करते हैं टीम सो बंदे अलाइव है एर जी के चार बंदे हैं एलाइट गेमिंग का एक ही बंदा बच है जो की बैज आई है सोल की टीम पूरी मोटिमेटेड है एर जी के बंदे स्प्रेड है सोल को थोड़ा डिफेंसिवली बट उनके फावर फ्लैंकर्स को एग्रेसिवली कहलना होगा क्य फ्लैंक करते हुछ दिख लेटे भी ओटे वे ओवेस को नेटकनेक्ट हुआ पर ओवेस्ट ठोड़ाई डेमिज भिया नौक आफ नहीं वह भी बटफरी सही रहा है एर जी का कंडिज बंदे एंग एक प्लेनेट एक लेप्स आर ज Müरी चार बंदे और फुली भूस्टेड ह वाइपर ने यहां सारा को फिनिश ओफ किया सोल के जोली में है किल्स एंड 6 किल्स के साथ सामने बचे हैं उनके चार ओपोनेंट यह बेस्ट टाइम है सोल के लिए चिकन डिनर पिक अफ करने का मुझे लग रहा है काफी टीम सोल के करीब गी रहा है येस वाइपर के बहुत ही करीबता वाइपर यहां पर 50% हेल्फ में आ गए है उनको आप फुद को रिवाइट करना होगा लैपिस धीरे धीरे जोन के अंदर बढ़ते हुए यहां मेरे इसाब से लैपिस स्पोर्ट होग के अंदर जंडा गड़े का आपने सो यहां पर यहां पर दूसरे दिन के अंदर आखरी राइंगल में दिखा दिया कि कौन है वह वो इल्टिमेट टीम जो अभी बी कुछ भी करके दिखा सकती है चिकन टेनर मांगने ते चिकन टेनर यहां पर सर्फ कर दिया है यहां पर अंडर श्मिट करा पीचे सांगे और पहली फुर्सक पे सबको निकाल देंगे बिल्कुल सही का यहां आपने एंड टीम सोल का फाइनल इचिकन डिनर गेम नंबर टेन